नमस्कार, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपका हार्दिक अभिनंदन करता है। आज की योग की कक्षा में मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी पूजा पलड़िया हैं। तो आइए अभ्यास से पूर्व कुछ नियमों को जानें, जैसे कि सुबह खाली पेट ही अभ्यास करें। यदि शाम का समय दे रहे हैं तो भोजन पच जाने के बाद ही कम से कम पाँच या छः घंटे बाद यह अभ्यास करें। अभ्यास के दौरान आपके वस्त्र ढीले व सुविधाजनक रहें। जिस किसी भी स्थान में योग का अभ्यास करेंगे वह स्वच्छ हो, आसानी से वहाँ हवा आ जा सके, इस बात का आपको ध्यान रखना है। जब आप योगाभ्यास करते हैं उसके तुरंत बाद आपको भोजन या स्नान नहीं करना है, कम से कम आधे या एक घंटे का आप समय देंगे। तो इन सामान्य नियमों को जानते हुए इनका पालन आप करेंगे, उसके बाद ही आप योग के अभ्यास प्रारंभ करेंगे। आज की कक्षाओं में किए जाने वाले आसन हैं लेटकर, पीठ की बल लेटकर किए जाने वाले अभ्यास, जिसमें सबसे पहला है आपका सर्वांगासन। ध्यान रहे, सर्वांगासन का अभ्यास आप तभी कर पाएंगे जब आपको पूर्व में बताए गए हलासन का अभ्यास आप इजीली कर पाएंगे, तभी आप सर्वांगासन का अभ्यास कर सकते हैं। सर्वांगासन वह अभ्यास है जिसके पूरे लाभ आपके शीर्षासन के भी मिलते हैं। तो जिन व्यक्तियों से शीर्षासन नहीं होता है वे इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। यह एक प्रकार से एडवांस प्रैक्टिस भी है। इसके बाद आप करेंगे काउंटर पोज, जो है आपका मत्स्यासन। मत्स्यासन की अलग-अलग वेरिएशन आपको बताई गई है, जिसमें भी आप सुविधाजनक महसूस करें, इजीली आप होल्ड करें, आ जा सके वही अभ्यास आप करें। अगला अभ्यास है आपका नौकासन। नाव की शेप के आकार आपकी होती है, इसमें नाव की शेप की तरह आपके शरीर का आकार। तो इस अभ्यास को करते हुए आप रिलैक्स भी कर सकते हैं। आसन के तुरंत बाद प्रत्येक आसन के अभ्यास के बाद शवासन में आए। यदि शवासन से पूर्व नौकासन का अभ्यास आप करेंगे तो आप अच्छे से रिलैक्स भी हो सकते हैं। अंतिम अभ्यास आपका रहेगा कन्धरासन का। तो आइए इन अभ्यासों को हम करें। आसनों के क्रम में सबसे पहला अभ्यास सर्वांगासन का अभ्यास करेंगे। लेटकर किए जाने वाले अभ्यासों में पीठ के बल आपकी स्थिति इस प्रकार रहेगी। पूरा शरीर खिंचा हुआ, पंजे खिंचे हुए, दोनों हाथ शरीर के बगल में। सर्वांगासन का अभ्यास प्रारंभ करते हैं। धीरे से दोनों पैरों को ऊपर की ओर उठाएं, श्वास भरते हुए पैरों को उठाते हुए बिल्कुल सीधा करें। कमर को ऊपर की ओर उठाते हुए पैरों को सिर के पीछे की ओर लेकर जाएं। आप चाहें तो दोनों हाथों से हथेलियों से सपोर्ट दे सकते हैं। अधिकतम पैरों को पीछे ले जाने का प्रयास कि आपका कंधे से लेकर कमर तक का भाग बिल्कुल सीधा हो जाए।
दोनों हथेलियों को कमर के पीछे सपोर्ट देते हुए सर्वांगासन के लिए तैयार करेंगे। श्वास भरते हुए धीरे से पैरों को ऊपर उठाएं। ध्यान रहे कमर से नीचे का हिस्सा आपका सीधा रहेगा, केवल कमर से नीचे पैरों तक पूरा शरीर एक सीध में। आपका पूरा संतुलन कंधों पर, सिर पर। सर्वांगासन का अभ्यास, सभी अंग आपके ऊपर की ओर वापस आने की स्थिति एक बार देखेंगे कैसे आना है। पुनः पैरों को मोड़ते हुए धीरे से घुटने सीधे रहेंगे, सिर के पीछे लेकर आएंगे। जिस प्रकार गए थे वैसे ही आना है। हलासन की स्थिति, वापस आते हुए धीरे से हाथों को सीधा करेंगे, पैरों को उठाते हुए कमर को नीचे लेकर आएंगे। ध्यान रहे पूरे अभ्यास के दौरान आपके घुटने मुड़े ना। पंजों को ऊपर की ओर खींचते हुए पुनः सामान्य स्थिति में नीचे लेकर आएंगे। धीरे से वापस यहीं से शवासन में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पंजे बाहर की ओर हल्के मुड़े हुए, दोनों घुटनों में निश्चित दूरी, हथेलियां आसमान की ओर, शरीर से कुछ दूरी पर, आंखें सहजतापूर्वक बंद। शवासन में आपके शरीर की एक एक मांसपेशी बिल्कुल ढीली, रिलैक्स, शिथिल रहे। पूरी सजगता आपके श्वास प्रश्वास व अभ्यास के प्रभावों को महसूस करने पर। हमने जो अभ्यास किया सर्वांगासन, एडवांस आसनों की सीरीज में आता है। हलासन व कर्णपीठासन का अभ्यास दृढ़ होने पर ही सर्वांगासन का अभ्यास करना चाहिए। सर्वांगासन उन आसनों का लाभ भी प्रदान करता है जो शीर्षासन से मिलते हैं। यदि आपसे शीर्षासन नहीं होता है, इस आसन के द्वारा आप उन सभी लाभों को ले सकते हैं। तो इससे पहले हम जानें कि सर्वांगासन के लाभ क्या-क्या हैं। इस आसन से थायराइड ग्रंथि पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है। इसका अभ्यास पाचन तंत्र, प्रजनन तंत्र, परिसंचरण तंत्र व अंतःस्रावी तंत्र पर पड़ता है व इन तंत्रों को संतुलित करता है। यह अभ्यास मानसिक व भावनात्मक स्तर पर तनाव कम करता है। यह आँख, नाक व गले संबंधित समस्याओं में लाभकारी होता है। अस्थमा व मधुमेह के रोगियों के लिए भी यह काफ़ी अच्छा अभ्यास है।
साथ ही हमें कुछ सावधानियां ध्यान में रखनी है। थायराइड बढ़ने पर या यकृत के विकारों में यह अभ्यास नहीं करना चाहिए। जिन्हें सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, स्लिप डिस्क, उच्च रक्तचाप, हृदय रोग है, वे यह अभ्यास ना करें। मासिक धर्म या गर्भवती महिलाओं के लिए यह अभ्यास वर्जित है। इसी के साथ साथ शारीरिक व मानसिक रूप से बिल्कुल रिलैक्स महसूस करें। अपने आप को अगले अभ्यास के लिए तैयार करें। अगला अभ्यास का क्रम मत्स्यासन का अभ्यास है, जो सर्वांगासन का काउंटर पोज भी हम कह सकते हैं। स्थिति में आने के लिए धीरे से अपनी आंखें खोलें। दोनों पैरों को आपस में मिलाएं। हथेलियां शरीर के बगल में, जमीन की ओर। पुनः हम इस स्थिति में वापस आते हैं और प्रारंभ करेंगे मत्स्यासन का अभ्यास। सरल अभ्यास। दोनों पैर आपके इसमें सीधे रहेंगे, पंजे बाहर की ओर खींचे हुए, हाथों को ऊपर की ओर उठाते हुए हथेलियों को विपरीत दिशा में जमीन की ओर लेकर आना है। इस प्रकार से रखें। कंधों के पास या सिर के पास आपको इस प्रकार से रखना है कि आपकी हाथों की उंगलियां आपकी ओर आ सकें। दोनों हाथों के सहारे आपको अपनी गर्दन को उठाना है, अपनी छाती के हिस्से को, कमर के हिस्से को उठाना है। कोशिश करनी है ज़मीन पर आपका माथा या सिर का तला लग सके। धीरे से बैलेंस बनाते हुए दोनों हाथ आपके जो दोनों जंघाओं पर। मत्स्यासन की स्थिति। धीरे से वापस आने के लिए पुनः दोनों हाथों को पीछे लेकर जाएं। दोनों हाथों के सहारे धीरे से सिर को सीधा करें, कमर को वापस लेकर आएं। यदि आसानी पूर्वक आप यह अभ्यास कर सकते हैं तो पद्मासन में भी अभ्यास किया जाएगा, जो इसकी पूर्ण स्थिति होती है। सबसे पहले अपने बाएं पैर को मोड़कर दाएं हाथ से पकड़ते हुए बाएं पैर को मोड़कर दाएं जंघा के ऊपर रखेंगे। यहीं से अपने दाएं पैर को मोड़कर बाईं जंघा के ऊपर जिस प्रकार से पद्मासन का अभ्यास करते हैं, पद्मासन की स्थिति में आएंगे। थोड़ा सा कठिन अभ्यास है। धीरे से दोनों हाथों को जिस प्रकार से हम लेकर गए थे पीछे लेकर जाएंगे, कंधे के पास, कमर को उठाते हुए, सिर को उठाते हुए माथा या सिर लगाने का प्रयास करेंगे। दोनों अंगूठों को हाथों की उंगलियों से लॉक कर लेंगे, पकड़ते हुए कोशिश करनी है कि आपकी कोहनियाँ ज़मीन से लग सके। अंतिम स्थिति मत्स्यासन की। मत्स्य के समान आपकी आकृति।
धीरे से वापस आएंगे। दोनों हाथों को छोड़ते हुए सामान्य स्थिति में लेकर आएं। धीरे से दोनों हाथों को पीछे लेकर जाएंगे। गर्दन व कमर को सीधा करें। यहीं से पद्मासन रिलीज करते हुए दाएं पैर को सीधा करेंगे, बाएं पैर को सीधा करेंगे। पुनः शवासन की स्थिति में लेट जाएं। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, पैर बिल्कुल ढीले, पंजे बाहर की ओर, हथेलियां आसमान की ओर रहे, शरीर से कुछ दूरी पर, आंखें सहजतापूर्वक बंद, पूरा शरीर बिल्कुल ढीला, बिल्कुल शिथिल व शांत। पूरी सजगता श्वास प्रश्वास पर। अभ्यास के प्रभावों को महसूस करें। साथ ही साथ जो अभ्यास कर रहे हैं उसके लाभों को भी जानें। यह अभ्यास पाइल्स की समस्या को दूर करता है। कमर दर्द, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के दर्द में यह अभ्यास लाभकारी होता है। इस अभ्यास को करने से थायराइड व थाइमस ग्रंथि पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। प्रजनन रोगों में भी बहुत लाभकारी अभ्यास है। तो आइए लाभ के साथ कुछ सावधानियां भी हमें ध्यान में रखनी चाहिए। हृदय रोगी, हर्निया या अल्सर के जैसे रोगों में यह अभ्यास सावधानी पूर्वक या फिर किसी योग्य योग शिक्षक के मार्गदर्शन में ही करना चाहिए। ये इसकी सावधानियां थी। इसी के साथ साथ अब आप पूर्ण रूप से रिलैक्स हैं, अगला अभ्यास करने के लिए तैयार हैं। तो आइए धीरे से स्थिति में वापस आएंगे। आंखें खोलते हुए, दोनों पैरों को आपस में मिलाते हुए, हथेलियां ज़मीन की ओर शरीर के साथ लगी हुई। अगला अभ्यास का क्रम नौकासन का अभ्यास करेंगे। नौकासन नाम से ही प्रतीत होता है, नाव के समान स्थिति हमें अपनी शरीर की रखनी है। तो आइए अभ्यास प्रारंभ करें। श्वास भरते हुए धीरे से अपने पैरों को 30 टू 40 डिग्री तक उठाएं और अपनी शरीर के ऊपरी भाग को भी उठाएं। ध्यान रहे आपकी कमर व आपके नितंब का ऊपरी भाग ज़मीन पर रहेगा। निचला शरीर व शरीर का ऊपर का हिस्सा इस प्रकार से नाव की शेप में नौकासन का अभ्यास के लिए हाथ आपके सीधे रहेंगे। पूरा प्रभाव आपके एब्डोमेन रीजन पर। वापस आने के लिए धीरे से शरीर को ढीला छोड़ेंगे।
वापस आते हुए श्वास छोड़ते हुए पुनः शवासन की स्थिति में आएंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, हथेलियां आसमान की ओर, शरीर से कुछ दूरी पर, आंखें सहजतापूर्वक बंद। शवासन में रिलैक्सेशन के दौरान आपके घुटने हल्के मुड़े हुए, पंजे बाहर की ओर, हथेलियां अधखुली अवस्था में, पूरा शरीर बिल्कुल ढीला शव के समान। शासन में रिलैक्स करेंगे। नौकासन के बाद शवासन का अभ्यास करने से हमारा तनाव भी कम होता है, इसलिए इस अभ्यास के बाद हमेशा शवासन में आकर रिलैक्स करना चाहिए। तो आइए नौकासन के कुछ अन्य लाभों को जानें। यह अभ्यास पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है, पाचन की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। यह अभ्यास तनाव को कम करता है तथा रक्त परिसंचरण व तंत्रिका तंत्र को भी प्रभावित करता है। इसी के साथ साथ हमें कुछ सावधानियां भी ध्यान में रखनी है। कमर दर्द या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की समस्या में यह अभ्यास सावधानी पूर्वक करना चाहिए। तो आइए इसी क्रम में अगला व अंतिम अभ्यास कन्धरासन का हम करेंगे। पुनः स्थिति में वापस आएंगे और अपने आप को शारीरिक व मानसिक रूप से तैयार भी करेंगे। धीरे से आंखें खोलते हुए दोनों पैरों को आपस में मिलाएं। धीरे से हथेलियां ज़मीन की ओर रखते हुए शरीर के बगल में रखेंगे। पूरा शरीर बिल्कुल खिंचा हुआ। कन्धरासन का अभ्यास प्रारंभ करेंगे। कन्धरासन के लिए सबसे पहले पैरों की स्थिति, दोनों पैरों को मोड़कर घुटने आपके ऊपर की ओर रहें। पैर के तलवों को जितना अधिक नितंब के पास आप लाकर रख सकते हैं रखें। ध्यान रहे दोनों पैरों के पंजे पूरे तरह से ज़मीन पर लगे हुए रहें। धीरे से बटक्स को ऊपर उठाते हुए सुविधापूर्वक अपने एड़ियों को पकड़ना है या आप अपने टखनों को पकड़ सकते हैं, जैसे भी आप जाना चाहें। यदि संभव ना हो तो आप हाथों को सीधा करके एड़ी के साथ स्पर्श करा सकते हैं। इस स्थिति में आना यदि संभव ना हो तो ध्यान देंगे। अगला अभ्यास इसी में ही श्वास भरते हुए धीरे से अपने पैरों की जंघाओं को ऊपर उठाएं, कमर को ऊपर की ओर तानें। ध्यान दें कंधे आपके ज़मीन से लगे हुए रहेंगे कन्धरासन के अभ्यास में। कंधों पर शरीर का भार, पंजे आपके ज़मीन पर लगे हुए।
श्वास भरते हुए इस अभ्यास में रुकेंगे। वापस आने की स्थिति, श्वास छोड़ते हुए शरीर ढीला करते हुए धीरे से जिस प्रकार गए थे वापस आएंगे। कमर लेकर आए नीचे, धीरे से जंघाओं को नीचे लेकर आए, हाथों को सामान्य स्थिति में लेकर आए वह धीरे से पैरों को सीधा करेंगे। शवासन में रिलैक्स करेंगे। दोनों पैरों में कंधों के बराबर दूरी, ध्यान रहे दोनों पैर बिल्कुल ढीले, पंजे बाहर की ओर, हथेलियां आसमान की ओर रखते हुए शरीर से कुछ दूरी पर दोनों हाथ, हाथों की हथेलियां अधखुली अवस्था में, आंखें सहजतापूर्वक बंद करें। शवासन का अभ्यास, पूरी सजगता आपकी आती व जाती श्वास पर, यथासंभव लंबी गहरी श्वास प्रश्वास। कन्धरासन के प्रभावों को महसूस करें। साथ ही इस अभ्यास को करने के बाद इनके लाभों की चर्चा करते हैं। यह अभ्यास कमर दर्द में अत्यंत लाभकारी अभ्यास है। उदरगत सभी अंगों की मालिश करता है। महिला प्रजनन तंत्र को प्रभावित करता है। मासिक धर्म के रोगों, अस्थमा व थायराइड के रोगों में यह अभ्यास लाभकारी है। साथ ही साथ कुछ सावधानियां हमें इसकी ध्यान में रखनी है। अल्सर, हर्निया की समस्या होने पर इसका अभ्यास कुशल प्रशिक्षक के मार्गदर्शन में ही करना चाहिए।